दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Abhiyaan Civil Services में। एक बड़ी ही बड़ी न्यूज़ वायरल हो रही है सोशल मीडिया पे और बहुत सारे स्टूडेंट का कल परसों से ही फ़ोन आ रहा है कि क्या Optional Subject जो है UPPSC में समाप्त हो रहे हैं। वैकल्पिक विषयों को लेकर के एक उपापोह की जो स्थिति पिछले दो तीन सालों से बनी हुई है कि कौन सा सब्जेक्ट लें, किस में जो है अच्छा स्कोर होता है, साइंस के सब्जेक्ट को ज़्यादा वरीयता दी जा रही है, आर्ट्स जो ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट हैं उसमें जो है नंबर कम दिए जा रहे हैं। इन सभी बातों पर डिटेल बातचीत करेंगे दोस्तों इस वीडियो में। आ, मुश्किल से वीडियो जो है पाँच मिनट का होगा और इसमें हम लोग सारी चीज़ें देखेंगे कि क्या वैकल्पिक विषय हटाना सही है या गलत है। आप जो है इसमें कमेंट भी करिएगा। और विगत विगत कुछ दिनों से ये काफ़ी चर्चा में है और मैंने इसको क्रॉस वेरिफिकेशन भी किया है, आयोग के अंदर से भी ये सूचना आ रही है कि ये वैकल्पिक विषय को लेकर के शासन को जो है भेजा गया है। शासन को क्या है ये एक अब शासन जो है यानी कि भारत उत्तर प्रदेश सरकार जो है वो डिसाइड करेगी कि क्या इसको हटाया जा सकता है या नहीं। तो स्केलिंग का विवाद समाप्त करने के लिए छात्रों ने लोक सेवा आयोग अध्यक्ष से ये मांग की है वैकल्पिक विषयों को लेकर के। और शायद आ, ये हंड्रेड परसेंट तो मैं श्योर नहीं कह सकता हूं, लेकिन ये अंदर की ये सूचना है कि आपका शासन को आयोग की तरफ से कुछ निर्देश गए हैं हटाने को लेकर के। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, ये दैनिक अमर उजाला का आज ही का है मेरे ख्याल से पेपर है कि पीसीएस 2019 से स्केलिंग को हटाया गया है, ये माना है आयोग ने। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने के नए अध्यक्ष संजय श्रीनेत के कार्यभार संभालने के बाद स्केलिंग का मुद्दा फिर से गरमाया है। ये बहुत पुरानी न्यूज़ है, ठीक है ना, ये आज का नहीं है मेरे ख्याल से, ये पुरानी न्यूज़ है। और बहुत सारे प्रतियोगियों ने इसमें लगातार जो है इसके लिए प्रयास भी किया है क्योंकि इसकी गुणवत्ता को लेकर के सम, समस्याएं हो रही थी। इस पर हम लोग डिटेल बातचीत करेंगे। जो हमारी डिटेल, ये पुरानी न्यूज़ है, इसको आप छोड़ दीजिए। जो मैं बता दूं कि जो हमारी बात हुई है या जो हमें इन्फॉर्मेशन मिली है उसमें ये है कि दो पेपर नए जोड़े जा सकते हैं और जिसमें कि एक यूपी स्पेशल और सुनने में आ रहा है कि एक स्टैट्स या किसी अन्य का स्टेटिस्टिक्स, ठीक है ना, ये दो पेपर शायद जोड़े जा सकते हैं। तो ये कुछ सुनने में खबर आ रही है। अभी देखिए जो भी चीज़ है जब तक आयोग का नोटिफिकेशन नहीं आ जाता, ठीक है ना, आयोग का नोटिफिकेशन नहीं आ जाता और ये नोटिफिकेशन के साथ ही क्लियर होगा, क्लियर है ना, आयोग अलग से नोटिफिकेशन देगा तभी जाकर के आप क्लियर मानिएगा। अब हम लोग इस मुद्दे पर बात करते हैं कि क्या हमारा ये आयोग द्वारा हटाया गया जो ये प्रस्ताव है अगर पारित होता है तो क्या समस्या होगी। तो मेरे ख्याल से जो आयोग है UPPSC जो कमीशन है वह टोटली यूपीएससी को फॉलो करता है, ठीक है ना। तो यूपीएससी को फॉलो करता है, तो यूपीएससी ने सब ऑप्शनल नहीं हटाया है तो यूपीपीएससी भी ऑप्शनल नहीं हटाएगा, जहां तक मेरा स्पेकुलेशन है। लेकिन अन्य स्टेट की रिकमेंडेशन जैसे कि आपके छत्तीसगढ़ आदि स्टेट में जो है वहां पर Optional Subject नहीं है तो उसको भी फॉलो किया जा सकता है। तो दोस्तों हमारे विभिन्न कार्यक्रम चल रहे हैं, उन कार्यक्रमों से आप जोड़ सकते हैं। और साथ ही दोस्तों अभी जो है ना RO ARO की वैकेंसी आ रही है इस माह, यानी कि नवंबर में बीईओ की। अब सीटों को लेकर के मैं कल एक वीडियो बनाऊंगा, हंड्रेड परसेंट क्लियर कितनी सीटें आ रही हैं, बहुत ज़्यादा सीटें नहीं हैं दोनों ही परीक्षाओं में, तो उस पर हम लोग बात करेंगे। पांच वैकेंसी आ रही है, ठीक है ना, पांच वैकेंसी इसी महीने आ रही है आयोग की। पांचों के बारे में मैं एक आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। सीटों की संख्या भी मैं बताऊंगा कल के वीडियो में। और यहां पर आप लोग ध्यान क्या रखेंगे कि आयोग जो है अगर ऑप्शनल हटाता है नहीं हटाता है तो भी अभी जो है आप ऑप्शनल को जो है जनवरी फरवरी तक क्या करें, अपने प्रीलिम्स और मुख्य परीक्षा के जीएस के पेपर जो है तैयार रखें जनवरी तक, ठीक है ना। जनवरी तक हमें क्लैरिटी मिल जाएगी। जब तक आयोग क्लियर नहीं करता है हमें मानने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, बिना आग के धुआं नहीं उठता है, तो इस पर बातचीत हो रही है। तो दोस्तों हमारा आरंभ बैच चल रहा है दोस्तों, फाउंडेशन बैच, जिसकी फीस आज ही तक मात्र ये चौवालीस सौ निन्यानवे, ये कल से जो है बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे हो जाएगी। इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा ट्रिपल एक्शन बैच जो है इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें हम जो है मात्र दो हज़ार रुपये में आपको ये कंप्लीट कोर्स जो है करा रहे हैं प्रीलिम्स का। ये दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे है, तीन हज़ार में, ठीक है ना। इसमें आप कर सकते हैं। हमारा RO ARO का बैच जो है चौबीस सौ निन्यानवे में आपको कंप्लीट हो जाएगा, RO ARO, जिसमें हिंदी भी कवर रहेगी। और खंड शिक्षा अधिकारी दीक्षा बैच है जो हमारा, वो तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे में है, इससे आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें डेली आंसर राइटिंग भी हम लोग करा रहे हैं। इसको कल से ही शुरू हो रहा है, एक नवंबर से सारे कोर्सेज शुरू हो रहे हैं। इसमें दोस्तों हमारे अन्य बैचें हैं, जैसे एनुअल आंसर राइटिंग की फीस जो है एक हज़ार थी और ढाई सौ लोग जुड़ चुके हैं, दो सौ पचास लोग अब जो है उसको बंद कर दिया गया है। नया बैच जो चल रहा है वो मात्र आपको तीन हज़ार फीस इसमें अब देनी होगी, जिससे कि और लोग भी आ, हम टीम में और लोगों को बढ़ा सकें। तो ये रही आपका समृद्धि बैच है, एसए का है, अन्य सभी बैचेज हैं, इनसे आप जुड़ सकते हैं। तो ये रही कंप्लीट जानकारी दोस्तों। आशा करता हूँ कि आपको इन्फॉर्मेशन सही लगी होगी। और अगर आप चाहते हैं कि ऑप्शनल रहे या हटे, एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। देखिए ऑप्शनल हटने पर जो पुराने स्टूडेंट है ना, उनका काफ़ी नुकसान होगा, जिन्होंने ऑप्शनल बहुत अच्छे से तैयार किया और उसमें 250 के आसपास जो है स्कोर भी कर लेते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर जो है ना जीएस में बड़ी एक समस्या हो जाएगी कि जीएस को वैकल्पिक विषय न होने की वजह से जीएस में बहुत सारा उहापोह रहता है, बहुत सतही लोग।
बहुत सतही अध्ययन करके आप जो है पीसीएस बन जाएंगे, एसडीएम बन जाएंगे, ठीक है ना। जनरल स्टडीज़ और वैकल्पिक विषय का होना बहुत ज़रूरी है। वैकल्पिक विषय अगर नहीं रहता है तो आप जो है ना एक गहन अध्ययन की जो प्रक्रिया होती है उसको फॉलो नहीं करते हैं। हालांकि अब ये निर्णय जो है आयोग के हाथ में है। और अगर आप मान लीजिए फिलोसफी पढ़ते हैं, History पढ़ते हैं, Geography पढ़ते हैं, hindi literature पढ़ते हैं, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो उसमें आपका एक डीप नॉलेज होता है। अगर ये ऑप्शनल खत्म हो जाएगा तो ये परीक्षा जो है आसान भी हो जाएगी। पुराने लोगों के लिए थोड़ी मुश्किल होगी, जो लोग दो साल चार साल से परीक्षाएं दे रहे हैं उनके लिए थोड़ी मुश्किल होगी, लेकिन जो नए अभ्यर्थी होंगे उनके लिए थोड़ा आसान हो जाएगा। तो इस पे अपने विचार जरूर बताइएगा। मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए।